क्या लगता है कि इंडिया आने वाले टाइम के अंदर इस रोड इनिशेटिव से चाइना को टकर दे दे सकता या नहीं दे सकता अमेरिका साथ मिलेगा तो देखे जहां सूपर पावर की बात आयती है ना वो कुछ भी कराने के लिए राजी हो जाते हैं लेकिन अभी इंडिया तीन दफ़ा जा चुके हैं उसके बाद भी पाकिस्तान वो एक दफ़ा भी जबसे प्रेजिडेंट ऑफ अमेरिका बने है तब से एक दफ़ा भी नहीं आई तो आप लोग और कहले ना एक दफ़ा उनका दोस्त मुकाबले की बात होती है ना तो मुकाबला जोश और हिम्मत पर रहा जाता है वह हम में बहुत है क्या वजुवात है कि आपको किस वज़ा से लगाना जोंसे ना वह आपका उसका एक तो लेंड आप देखें कहां से स्टार्ट होता है दुनिया मे काबले टेकनोलजी में क्यों नहीं कर लेते लेटर वह बड़ा मुश्कल था तो 300 प्लस हो गया तो यह पी पता नहीं है कि अब इदर सिट्राक को नहीं कि अभी कंटीनी हो आगे यह हलात हिंदुस्तान में भी होते होंगे नहीं बहुत हो चांद पर चले अब बात करें तो में वाले टाइम के अंदर इस रोड इनिशेटिव से चाना को टकर दे दे सकता या नहीं दे सकता अमेरिका साथ मिलेगा तो देखे जहां सूपर पावर की बात आयती है ना वह कुछ भी कराने के लिए राजी हो जाते हैं हमारी एक ट्रेन का इनिशेटिव है जो यहां से लाहूर से तुर्की में जाती थी आज से कोई साव साल परानी बात है वह अभी तक बहाल नहीं हुई वह बहाल नहीं जो बनी हुए ट्रैक है और एक जो अभी कहते हैं आपने सूपर बारवाल की बात बताई है वह अभी लेकि उसको पर एक्जेक्विशन शुरू कर चुक आपने एरान और के कहते हैं एक और कंट्री का नाम लिए जिसके जरीए से रोड गुजर के जा रहा हम से अभी आपको इतना ही पता हो कि पॉलिटिकली तोर के पर एक छोटी सी बात हो जेगी कि हम जो अफगानिस्तान है वहां पर हमारा डॉलर जो है ना रेड उससे जाद होता है ठीक है तो यही बात है कि जो अभी एक रेलवे का ट्रैक बन रहा हूं को उससे फाइदा होगा वो इसके उपर सूपर पावर का इस्तमाल करते वे आगे निकल जाएंगे हम लोग यहां पर अपने रोटी कपड़े मकान में फसे रहेंगे इसके अंदर हमें कोई फा पाकिस्तान नहीं आए तो यहां से आगे पतनी निकल भी गया उसके बारे में किसी ने पूछा ही नहीं हा जी जैकमा के बारे में नहीं पूछा है तो जैकमा तो वह है जो दुनिया के अमीर तरिए रहीं तीन बंदों में से आता है और आप JP के बात कर रहे हैं वो तो अब toen यह सलमान साहब की आपने 5 में नहीं आते अगर उनके 6 उनका इतना मस्वलार है यह अगर आते है नहीं इंडिया तीन दफ़ा जा चुके हैं उसके बाद भी पाकिस्तान वो एक दफ़ा भी जब से प्रेजिदेंट ऑफ अमेरिका बने हैं तब से एक दफ़ा भी नहीं आई तो आप लोग और कहले नहीं एक दफ़ा और इससे आपको नुक्सान हुआ है और अपने मुल्क के आप अपनी हैसिय से जादा एक चीज को बढ़ा रहे हैं तो मेरे ख्याल से पॉलिटिकली तोर के पर इस चीज का इशू बनेगा अगर बैल्टन रोड बन जाता है दूसरी मुल्कों का तो इससे पाकिस्तान को क्या बैनेफिट होंगे या लोस होगा पाकिस्तान और अभी जो मजीद जाते हैं तो नुकसान उठाना पड़ सकता है देखें हमारा जो यह बैनेफिट हमारे रोड बनी यह समझने के एक बहुत नेमत अल्ला ने दिया हमें हमें उसका फायदा जल से जल्द उठाना चाहिए यह जोड होके एक दिन बैठना चाहिए देखें जिस मुमालक हो कि आपने बात कि बैल्ट रोड बनाने के लिए वह एक पावर्फुल एकनॉमिकली कंपनी हैं उदर के जो लोग है वह इतने ज्यादा हैं कि कहते हैं तदाद के अंदर तो वहां तो आटोमेटिकली एकनॉमिकली तो और के उपर फायदा होना हम तो देखें अगर अगर हम इरान और अगर अफगानिस्तान को भी देखें तो हम तीनों मुमालिक में के इंडिया का मुगाबला नहीं कर सकते हैं अगर आप डेटे की बात कर रहें तो डेटे के लिहाद से हमारी जो एकनॉमिकली और क्या कहते हैं तो आप अगर पावर्फुल कंट्रिस की बावता क्या समयते हैं आने वाले टायम के अंदर अभी जो जी ट्वेंटी का समिट हो रहा है इंडिया उंदुस्तान के अंदर ये हिंदुस्तान के लिए कितनी खुशखबरिया लेकर आएगा और क्या वर्ल्ड वाइल के दुनिया का नजर चांद चंद्रियान पर जाने के बात उनके मुलक के अंदर तो ऐसे समयलने के सोने पर सुहागा हो गया जितनी बाइर से इंवेस्मेंट आ रही है और जितनी दुनिया उन पर ट्रस्ट कर रही है और साउथ पोल पर जाने वाला पहला मुलक भी बन गया इंडिया तो क्या समयते हैं आपके कितना बड़ा उनको मिलती जा रही है उनकी जो पॉलिटीशन है उनके जब से 15-10 साल होने वाले हैं भी 15 साल अगये एलक्षन में भी वही आएंगे हमाई को इस तरह का पॉलिटीशन क्यों नहीं मिला जो पाकिस्तान को भी तरकी के तरफ लेकर जाए कोई मिला इस तरह का बोस यह चीज ने एक सोच से आती है ठीक है इंसान मर जाता है एक सोच जिन्धा रहती है पाकिस्तान भी सोच का नाम है गला चाप अगर तो आप अगर ये चीज़ करना चाहरेख तो हमें अपनी सोच को बढाना होगा हमें अपनी जो है ना रोटी कपड़ा मकान से आगे निकलना होगा करें निकल सकते हैं यह उपिके सिनेरियो सोसी से बहुत दूर है बहुत दूर है हमें तो उन्होंने इसी चीज में पसागे रखना है और उपर क्रीम सेट रखना है मुझे एक बात बताएं कि हम यहां पर कहते हैं कि हम मुखाबला इंडिया का करेंगे यहां पर हमें रोटी नहीं पूरी हो रही है और वो बात करते हैं कि बाई सूपर पाउर बनने की या ना बनने की अगर आप जजबात को थोड़े साइड पर रखकर आप मेंडली तोर पर मेंडल को थोड़ा हाजिर रखके दिमाग को हाजिर रखके सोचेंगे तो लगता है कि मुकाबला करने के लिए जिस तरह के हमारे हालात हैं ना साइंस से हमारी दूरी हम कोई बात साइस पर करते ही नहीं है अगर साइंस दानों की बात करें तो हमारा भी कोई स्पेस एजनसी है किसी भी चीजिस का हमें पता ही नीनिया, शरह रोटी का बता है, और कोई चीज नहीं चल रही, Тो मुकाबला पॉसिबल है उनका दोस्त मुकाबले की बात होती है न, तो मुकाबला जोश और हिम्हत पर रह आना है रहा हो हम्में बहुत है ठीक है अगर हम कहते हैं अगर रोटी कपड़ा मकान नहीं है तो उस पेस पे भी हम जोश से लड़ जाएंगे कैसे लड़ोगे बहुत देखे बात आपने जो मुझे की ना वो जोश की किया कि अगर आपके पास जो है ना आपने फॉर एक्जांपल बात ये की है कि हमारे पास सूपर पावर होने के نाते पे भी हमका मुकाबला कर सकते हैं तो मैं तो आपको यहीं जवाब दिया कि हम हमें मार रहे हम उस सोच का मुकाबला नहीं कर पारें अब मुझे बताएं एक बात है कि आपके पाथ जजबा इतना ज्यादा कि आप उनको मुकाबला कर सकते हो सिर्फ और सिरुफ लडाई में हम मुकाबला एजुकेशन में क्यों नहीं कर लेते हम मुकाबला टेकनोलजी में दुनिया हमारी मिसाल दे ऐसे हो सकता पॉसिबल होने को लिए कुछ भी हो सकता है आपने मेरे सुआल का खुद ही जवाब दे दिया कि हम टेक्नोलोजी के और सोच के तो जो है एक जीती जाती साधिश का शिकार हो रहे हैं ठीक है जब तक हम साथ बैठके इन सब चीजों को प हमारे इमान का हिस्सा कि हमने अपने मुल्के साथ उसके साथ प्यार करना है तो वही चीज़ हमें जोज चलाती है उसी जोज की प्रतल में हम लड़ना लड़ सकते हैं लड़ना चाहिए सिर्फ लड़ना इसलिए एक हमें आओ भाई तालीम के लिए लड़ते हैं आओ बही के लड़ते हैं कि कौन जाधा डिवैलमेंट की तरफ जाता है क्या लगता कि आपको अब जो लड़ाई रहा गई है जजबे के हातों में तरवाल लेकर डंडे लेकर आप किसी से लड़ने जाओगे एक मुलक जिसके पास हर किसम की टिकनोलजी वह बायो बायो जंग लड़ सक सब्सक्राइब करेंगे अगर आप उसके टेकनोलोजी पर उसने कोई पढ़ा लिखा या उसके बार में शाओर उसका को एक्सपीरेंस तो वह आकर बैटेगा अब जिसके बाद पैसा वो प्रोड़र पे देखे जो मिनिस्टर बंजत है क्या वह बंदा आकर हमारी चीज़ टेकनोलोजी को सब्सक्राइब करेंगा ऐसा नहीं हो सकता तो हम आप मानते हैं कि हम में फॉल्ट है हमारी एजुकेशन सिस्टम में फॉल्ट है इसको ठीक है इसमें करप्षिन है और इसके अंदर फॉल्ट है जबहुत अच्छा लगा बात करके तैंक अस्ताम लिकुम वा इनिशेटिफ है उसके अंदर तीन-चार कंट्रीस आती है पाकिस्तान अफगानिस्तान एरान और चाइना इनको मिलाकर रोड बना रहे हैं चाइना के जिससे चाइना के अंदर भी हमारे लिए फाइदा हो ऐसा तो कहने को सुनने को मिल रहा है लेकिन इसके बरक्स अभी ज चाइना को टकर दे पाएगा इंडिया क्या चाइना को बीड कर पाएंगे फ्यूचर के अंदर क्या समयते हैं इंडिया का उससे यूरॉप के वहां पर ड्वेलप करें तो इंडिया को तालुक है अगर तो रोड अगर इंडिया में अश्या में स्टैंड करती है तो फिर त पाएंगे यह नहीं दे पाएंगे तो मेरा निखियाल के वह चाइना पूरी मार्केट पे जो है आपके उच्छाया हुआ है आप जहां पर दुनिया के जिसको नहीं ब्रॉड भी काफी ट्रेवल करके हैं भी देख फिर घूंके हैं हाँ वह चीज आपको जो सेना मेड इंचा यहां पर बताना चाहूंगा यह सिर्फ और सिर्फ चार मुलकों का नहीं होता यह पूरे के पूरे जितने भी इंडिया को भी ओफर कर वाई लेकिन इंडिया ने रिजक कर दी कहा कि हमें समझ में नहीं आता हम आपके इस इनिशेटिव के अंदर पार्टिसपेंट नहीं कर चॉंडिया के अंदर बड़ी बड़ी कंट्री aoin बाइफ कर रहे हैं चाइन बुबेड़ ballet कर पर जैका यूंदिया चैनल नहीं कर सकता देखें चानल एक पर यूंदिया और के पास एकानलोवीइशनN涵ार नहीं है अब देखें ना कि अमेरिका जो सा यूएस से उसने भी जो सा चाइना से लोन लेके तो मार्केट में सर्वाइब कर रहा है पहले चाइना के यहीं हलाते ना चाइना को भी तो बिल्ट किया गया अब हम फ्यूचर को देख रहे हैं आगे मेरा नहीं ख्याल कि जो सा इंडिया इतना रैपेड़ी जो साव ग्रो कर सकेगा उसमें चाइना को कमपीट नहीं कर सकेगे लोग अब आप स्टेट स्टेटस देखेंगे किसी बीचीज के तो हर चीज के अंदर बीट करते हुए नजर आ रहा है इंडिया चाइना को बाहर एक्सपोर्ट की बात करेंगे तो एक प्रफिटी येर्स में इंडिया जो कमपीट कर पाएगा मेरा निख्याल के जो साना इसमें पॉसिबल है उसके लिए इंडिया के लिए ना क्या वजुवात है कि आपको किस वज़ा से लगा जो से ना वह आपका उसके एक तो लेंड आप देखें कहां से स्टार्ट होता है दुनिया मेर कहां जा खतम होते है और यूर्प में जाकर चाहिना लैंड़ जो से सिच्विशन क्रेट होती जा रही है सिख ब्रादरी जो और दूसरी जो उनके जो या वो इठ रही है इंडिबेंदेंस के लिए तो एंडिया के लिए मुशक्मिक आपि बहुत दो इंडिय हम अपनी बी बात कर लेते हैं. हम कहां लैग कर रहे है? हम क्या आगे、 जो कि हमारी हलात हैं, क्या हम survive कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं, क्या situations देखते हैं? पिछले अगर हम 76th को देखते हैं, हमारा सामने जो गृराफ आता मॉलक का, कोई यतनी बड़ी प्रोग्रस नहीं कि हमने समझते हैं कि मुलक संबाला नहीं कि हम से क्या मुलक की बागदोर हमारे जो संबाली है ligger क्या सारी सीचुशबेशन है यह हम लोग अपने हम लोग अपने खूद अपने मुलक के सबüst नहीं होंगे कि हम मतलब कि अब यह नी समझेंगे हमारा मुलक आतु है अब मैं स्मॉइर है तो इसलिए वोई पुराने चेहरे बार बार आ जाते हैं तो मेरा ख्याल है कि जब तक हम लोग अपने मुलक के साथ हमारे एजुकेशन लैक और एजुकेशन जो से नहीं यहां पर बहुत ज्यादा इंपक्ट आता है कि हम लोग मलब के जब तक हम लोग प्रॉपर बहुत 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 कर लें किसी इंडिस्ट्री के अंदर आप सोफ्ट्वेर इंडिस्ट्री के बात कर लें आप आप आईटी मे इस बात पर भी मार खाए जाते हैं बार जाके यह चीज भी जो से ना बहुत ज्यादा इंपक्ट करती है हमारे उपर ना बहुत ही अच्छा लगा आप से बात करके तेंक यू सौ मच और वेरी नाइस टॉक भी दियू सर अस्वाम लेकुम वालेकुम स्लाम कैसे हैं अलहम राइड जला रहा है क्या किया हुआ हुआ क्वाली के स्कूल के फेस कताबबें दूद हो गहरा है मैं यकीन करें कि मैं ये तीन चार माह के बाद एक किलो सेब लजा सका हूँ गर मैं नहीं तो मैं रुजान ना आपकर ने घर में ना फरूड लेके जाता था ये हलात पैदा हो गए हैं कभी ये सोचा नहीं था मेरे हैल में ये मेरी 35 साल एज हो गई है तो मेरी जितनी उमर है ये इस से बातरीन दोर मैं नहीं देखा इतने टफ हलात हैं कि रूटीन के रूटीन ही पूरी कर सकते अपने बच्चों की तो आपने करना के हैं तो जे जब जो हलात है इनका जिम्हेद प्रस ऱरकी किस नहीं हो रहा है आपको पता ही है जो भी आता है वो बस अपने मफाद पर काम करता है तो यह हमारे मुलक की बदिक्समतिए् कि हाईदा को हुकमरान ही नहीं सही रहा हमारे मुलक को यह बद imply संस्मती है आपके सामने यह हैं कि असरोきます या रोर कषिद क्रस्फ तो तो तीन सो प्लास हो गया तो यह भी पता नहीं है कि यह दर सट्रा को नहीं करने हैं यह लिए हमारी आर्मी तो ठीक है और तो यह हमारे आर्मी बड़ी से ट्रोंग है इस वजा से यह मुलक फिलालस महफूज है अधर वाइस यह जैसे यह हुकमरान है ना यह इस पर कुछी निकभजा कर लेना था कि मतलर बेच के खाजवागा से आपके सामने है एक जो स्थैबल है जिसन को कॉयों काईदा है ऩारा आपके सामने है कोई भी दा रहा है अपना अपना सिस्टम चला रहा है ऊपने पूछने वाले कोई तो बचे भी बच्चों को भी लाओ लेकर चल रहें परेंजों कोई पूछने वह बहुत हैं आगे मजब में गई होने वाली उसके लिए और रहा है उन्छेज नहीं है कोई हमारे मुल्क में कोई हुकमरान नजर नहीं आ रहा हमें यह तो आर्मी चीफ साह भी नजर आ रहा है कि यह वाहद मुलक है कि जिदर हमारी हकुमत को सिर्फ बिजली मेंगी करने फ्यूल मेंगा करने तो इदर आपके सामने 300 प्लास है तो फिर भी कह रहे हैं यह सस्ता है यार मैं काले कंदे से मिला हूं वो बिचारा किसी ना मैडिसन कंपनिंग का मैनेजर है वो कंदे पंजाब लेवल पर मेरी पोस्ट है वो रो रहा था मेरे सामने वो कह रहा है मुझे कल्टस मिली हुई है क कंदे मेरे उस अब वाले को दी हूई है कि यार मुझे जो देन में आप पैसे बंते हो मुझे दे दिया करे तो मैं यूटरा रहा हूं ना मैं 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 लोकल बस परcare और घ olması मे exactly happen in Chinese पिर लोर कलास में आते हैं हमारा क्या आलोग आप प्ताए ना आप भी समझेधार हैं आपका मीडिया से तालोक है तो हम तो फिर हम आदमी है आपकी गुजरबसर हो रही है अब बताए ना उतले ठापई इस भाई इतना डिविकल्ट है कि लोग इतने परेशान है कि लोग बि इतनी मेंगाई है यार गुजर बसर करना मुश्किल है इंडिया में तो फिर भी वो कुई ना कोई चीज उनकी स्टेबल है कभी सुना है आपने के रोजमरा की बन्याद पे उदर पेट्रोल मेंगा